हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. आज की अपडेट है Reliance Industries Limited की तरफ से और यहाँ पे इनकी जो कंपनी है रिलायंस ग्लोबल कॉर्पोरेट सिक्योरिटी, इसके अंदर इन्होंने रिक्रूटमेंट निकाली हुई है। कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, Freshers यहाँ पे एलिजिबल है और सैलरी आपको काफी अच्छी मिल जाएगी अगर आपका सिलेक्शन होता है। ऐसा यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब में देखने को मिलता है, ऐसा रिलायंस प्रोवाइड कर रहा है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, काफी इंटरेस्टिंग अपडेट है। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कीजिए अगर आपको Latest Job Updates के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए। इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। नाउ सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं रिलायंस ग्लोबल कॉर्पोरेट सिक्योरिटी। इन्होंने अपडेट सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट post के लिए निकाली हुई है और यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दी है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे Freshers एलिजिबल है, 50% अगर आपके हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। और भी चीजें बात करते हैं, ये जो अपडेट है ना इन्होंने फेसबुक पे post की थी और ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। वैसे अगर videos आपको पसंद आती है तो आप लाइक ज़रूर से कर देना, इससे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, हमें लगता है कि आपको videos पसंद आ रही है। लाइक ज़रूर से कीजिए एंड शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो एलिजिबल हो सकते हैं। इनफैक्ट डेली हम job अपडेट्स लेकर आते हैं तो उनको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। नाउ यहाँ पे दूसरी कंडीशन जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में है वो ये है कि भाई यहाँ पे जो है प्रेफरेंस एनसीसी कैंडिडेट्स को दी जाएगी, स्पोर्ट्स पर्सन जो डिस्ट्रिक्ट स्टेट नेशनल लेवल पे खेल चुके हैं उनको दी जाएगी। मतलब ये प्रेफरेंस की बात है, कंपलसरी क्राइटेरिया नहीं है। लेकिन यहाँ पे और भी क्राइटेरियाज इन्होंने दिए हुए जो कंपलसरी है, जैसे कि एज लिमिट 24 से 30 इयर्स एंड जो इंपॉर्टेंट है वो है हाइट। इसकी वजह से काफी यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो मेल के लिए 5 फीट 10 इंचेस बताया हुआ है, फीमेल के लिए 5 फीट 8 इंचेस बताया हुआ है, जो कि शायद आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है। अगर आप इस क्राइटेरिया में नहीं आते हो तो आप वीडियो को यहाँ से छोड़ सकते हो, बिकॉज आगे आपके काम की वीडियो नहीं है। बट अगर पार्ट ऑफ इंटरेस्ट के तौर पे देखना है तो आप वीडियो को देख सकते हो, लेकिन अगर जा रहे हो तो लाइक जरूर से कर देना और अपने दोस्तों को बता देना। वैसे अगर बात करते हैं कि ये जो सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट की जो post है इसके अंदर आपका जो है प्रोसेस आगे कैसे बढ़ेगी, आपको यहाँ पे जो है सर्व करना होगा आर्म्ड फोर्सेस के साथ और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के साथ काम करना हो रहेगा। एंड यहाँ पे जो है 5 महीने की जो ट्रेनिंग रहेगी Reliance security and risk management, यहाँ पे जो है आपको स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग दी जाएगी एंड बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिल सकती है। वैसे अगर बात करते हैं यहाँ पे जो इसकी डेट्स, ये एप्लीकेशन 3 नवंबर से ओपन हो चुका है, 18 नवंबर इसकी लास्ट डेट है। और यहाँ पे जो सैलरी है एग्जैक्टली नहीं बताई हुई है, लेकिन सैलरी आपकी 45,000 के बीच में, 40-45 के बीच में रेंज करेगी अप्रॉक्सीमेट। यहाँ पे एग्जैक्टली मैं नहीं बता पा रहा हूँ, हो सकता है इससे कम भी हो इससे ज़्यादा भी हो, लेकिन इतना तो रहेगा मेरा ऐसा मानना है। सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट की post है आफ्टर ऑल। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। तो यहाँ पे इन्होंने 4P इवैल्यूएशन प्रोसेस को यहाँ पे इन्वॉल्व किया हुआ है, जिसके अंदर सबसे पहले प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगी, पर्सनल प्रोफाइलिंग होगी, पर्सनल इंटरव्यू होगा एंड फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगी। एंड ये चार चीज़ों के ऊपर आपका फाइनल सिलेक्शन डिपेंड होगा। और यहाँ पे जो है फिजिकल एफिशिएंसी के अंदर क्या होगा, तो भाई इन्होंने तीन किलोमीटर की running, situps, pushups and standing broad jump इसके बारे में बताया हुआ है एंड बाकी सारी चीज़ों के बारे में इन्होंने नहीं बताया हुआ है। वैसे अगर आप जाते हो ऑफिशियल वेबसाइट पे तो शायद आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन मिल जाए एफएक्यू सेक्शन के अंदर, लेकिन यहाँ पे हमने कोशिश की लेकिन हमें यहाँ पे और चीज़ें नहीं मिली है। यहाँ पे इन्होंने तो डिटेल्स नहीं दी है, लेकिन अपनी साइड से मैं जो इन्फॉर्मेशन आपको दे सकता हूँ वो प्रोवाइड कर देता हूँ। प्रोफिशिएंसी टेस्ट के अंदर आपका यहाँ पे रिटर्न होगा, मोस्टली एक एमसीक्यू बेस्ड पेपर रहेगा, सीबीटी होगी जिसमें एप्टीट्यूड, रीजनिंग, वर्बल एबिलिटी हो सकता है, जनरल अवेयरनेस नॉलेज को भी इन्वॉल्व किया जाए, ये चीज़ रहेगी। एंड यहाँ पे आपके लिए सिलेबस भी इन्होंने नहीं दिया हुआ है, बेसिक से टॉपिक्स होते हैं। अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हो तो सिर्फ यही नहीं, बहुत सारी jobs होती है जिसके अंदर एप्टीट्यूड रीजनिंग रहता है, तो आपके लिए हमने वेल अकेडमी पे Prelims PACKAGE को लॉन्च किया हुआ है, जिसके अंदर आपको एप्टीट्यूड रीजनिंग तो मिल ही जाएगा, उनके video lectures, detail video lectures, हाँ, जिसके अंदर हमने बारह सौ से ज्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व किया हुआ है, हर लेवल के क्वेश्चंस, और आपको प्रैक्टिस के लिए हमने मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड किए। एक दो दस बीस मॉक टेस्ट नहीं है, यहाँ पे दो सौ से ज्यादा मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगी। रिवीजन के लिए E-books भी है एंड आपके पास अगर इंटरनेट की दिक्कत है तो हमारे एप्लीकेशन पे जाके आप videos को ऑफलाइन भी कर सकते हो अगर आप यहाँ पे रिमोट लोकेशन से बिलोंग करते हो। तो ये सारे फीचर्स आपको मिल रहे हैं और ये पूरा Prelims PACKAGE एक साल के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे वन फाइव डबल जीरो में मिल जाएगा। वैसे अभी Prelims PACKAGE पे यही ऑफर पे एक और चीज भी आपको मिल रही है, आपको Zero to Hero in maths का कोर्स कंप्लीटली फ्री मिल जाएगा Prelims PACKAGE के साथ। तो ये बहुत अच्छा मौका है। वैसे Practice Questions के बारे में बताना भूल गया जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं। सो यार फीचर्स तो बहुत सारे हैं, आपको यहाँ पे किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आएगी। जितनी भी एग्जाम्स में आप अप्लाई कर रहे हो आगे चल के, वहां पे Prelims PACKAGE आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सारी डिटेल्स भी हमने प्रोवाइड कर रखी है, आपको ऑन द स्पॉट एक्सेस मिल जाएगी। और ये Zero to Hero in maths का कोर्स जो है ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए, अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो जरूर से एनरोल कर लीजिए। आने वाले एक साल में जितनी भी एग्जाम्स के लिए आप अप्लाई करते हो वहां पे ये आपको हेल्पफुल रहेगा। नाउ कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे पर्सनल प्रोफाइलिंग। अब ये जो पर्सनल प्रोफाइलिंग है ना, इसमें आपका पर्सनल इंटरव्यू हो सकता है या फिर कोई ग्रुप डिस्कशन, ऐसा कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि पर्सनल इंटरव्यू को इन्होंने अलग स्पेस दिया हुआ है, थर्ड नंबर पे पर्सनल इंटरव्यू है, तो इसको किस तरीके से किया जाएगा उसके बारे में थोड़ा आइडिया नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, जिसके बारे में मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था। रनिंग होगा, पुशअप्स होगा, जंप्स रहेगी, तो ये सारी चीजें जो है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर रहेगी। शुरुआत में मैंने आपको पता है बताया था कि रिलायंस इसके अंदर, इस जॉब के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें प्रोवाइड कर रहा है जो government jobs में रहती है। जैसे कि यहाँ पे कॉम्पेंसेशन एंड बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। यहाँ पे बोर्डिंग एंड लॉजिंग आपको यहाँ पे रिलायंस की तरफ से मिल जाएगा एंड यहाँ पे जो है सिलेक्टेड ऑफिसर्स को बहुत सारे और भी फैसिलिटीज, मेडिकल सपोर्ट, बेनिफिट्स मिल जाएंगे। जो भी यहाँ पे आपको सेंटर डेजिग्नेट किया जाता है उसके लिए आपको थ्री टायर एसी का रेल फेयर भी मिल जाएगा जो रिइम्बर्स कर दिया जाएगा रिलायंस की तरफ से।
तो ये सारी चीज़ें रिलायंस अपने एंड से प्रोवाइड कर रहा है और ये काफ़ी हद तक government jobs में जो होता है हमें देखने को मिलता है वैसा दिख रहा है। सो, मेरे हिसाब से आपको यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए एंड अगर आपका सिलेक्शन होता है तो काफ़ी बढ़िया जॉब ये रहेगी। अगर आपके और भी क्वेश्चंस है तो यहाँ पे एफएक्यू सेक्शन इनके वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, जिसमें बहुत सारी चीज़ें हैं भाई, पोस्टिंग कहाँ रहेगी, फॉर्मेलिटीज, यहाँ पे ड्यूरेशन, बहुत सारी चीज़ें जो है आपके दिमाग में होगी वो आपको एफएक्यू सेक्शन में ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। एटीन्थ नवंबर इसकी लास्ट डेट है और डिस्क्रिप्शन में मैं जो आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा वहां पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगी, किस तरीके से अप्लाई करना है, पूरी सिलेक्शन प्रोसेस जो भी मैंने यहाँ पे वीडियो में डिस्कस किया वो रिटर्न फॉर्मेट में, और उसी पेज पे अप्लाई करने की लिंक भी मिल जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट की, तो जाके आप जरूर से चेक कर लीजिए। और Prelims Package की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो आपको इसमें एज वेल एज जो भी प्राइवेट कंपनीज, government jobs उसकी एग्जाम्स होती है उसमें हेल्प करेगा। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी वीडियो, हेल्पफुल रही होगी एंड अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। डेली आपको इस चैनल पर लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।